दोस्तों, इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच धमाकेदार मुकाबला खेला गया t20worldcup 2021 में। आपको बता दूं कि क्रिकेट जगत में इंडिया पाकिस्तान के बाद अगर कोई महामुकाबला होता है तो वो ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के बीच होता है दोस्तों, और वैसा ही बिल्कुल मुकाबला देखने को मिला दोनों टीमों के बीच। आपको बता दूं, पहले ऑस्ट्रेलिया बल्लेबाजी करते हुए सारे बल्लेबाज जूझते हुए नजर आते हैं दोस्तों। कप्तान एरोन फिंच एक छोर संभाले रखते हैं और दूसरे छोर से लगातार विकेटों का सिलसिला जारी रहता है। एरोन फिंच 44 रन की कप्तानी पारी खेलते हैं और नीचे के lower order batsman Pat Cummins, Mitchell Starc और एस्टन एगर की उपयोगी पारी की बदौलत ऑस्ट्रेलिया अपने 20 ओवर में 125 रन बनाने में कामयाब रहता है और इंग्लैंड के सामने 126 रन का छोटा लक्ष्य रख देता है। इंग्लैंड जब लक्ष्य का पीछा करने उतरी दोस्तों तो बिल्कुल ऐसा लग रहा था कि दूसरे पिच पे बल्लेबाजी कर रही है, वो बिल्कुल शुरू से ही अटैकिंग खेलते हुए नजर आए और रॉय और बटलर ने पहले विकेट के लिए 66 रन जोड़ दिए और रॉय आउट होने से पहले 22 रन। लेकिन इसके बाद जॉस बटलर का हमला रुकता नहीं है दोस्तों और लगातार वो तोड़ू फोड़ू शॉट लगाते रहते हैं। डेविड मलान केवल 8 रन बना के पवेलियन लौट जाते हैं, लेकिन बचा हुआ काम जॉनी बेस्टो और जॉस बटलर समाप्त कर देते हैं। जॉस बटलर अंत तक नाबाद रहते हुए 32 बॉल में केवल 71 रन की धुआंधार पारी खेलते हैं और इंग्लैंड यह मुकाबला केवल 12वें ओवर में ही जीत जाता है, 8 ओवर शेष रहते दोस्तों। और इंग्लैंड का इस जीत के साथ नेट रन रेट की बात करूं तो बहुत बेहतरीन हो गया है और इसी जीत के साथ ग्रुप 1 में इंग्लैंड अब टॉप पर विराजमान है।